हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में deduction को डिस्कस करेंगे। Deduction चैप्टर सिक्स ए के अंदर जो income tax एक्ट में आता है हम उसे डिस्कस करेंगे और वहाँ पे कुछ डिडक्शंस को भी समझेंगे कि कैसे होते हैं और क्या चीज़ें हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बार deduction kya hota hai? देखिए, deduction का मतलब होता है कटौती, मतलब कम करना, राइट। अब क्या कम किया जा रहा है? तो income tax एक्ट में कम हो रहा है, राइट। और income tax एक्ट में अगर कहा जा रहा है कि deduction है तो इसका मतलब किस में कम किया जा रहा है? इनकम में कम किया जा रहा है। तो deduction जो दिया जा रहा है, जो कटौती की जा रही है, वो किस में की जा रही है? इनकम में की जा रही है। मतलब एक जो टैक्स पेयर है, जो एस एस सी है, उसकी इनकम को कम किया जाएगा। किसके थ्रू, किसकी हेल्प से? Deduction की हेल्प से। मतलब इनकम को कम करना ही deduction कहलाता है। अब कैसे कम करें तो उसके लिए कई deduction दिए गए हैं ना, कि इससे, इससे, इससे आप इस इनकम को कम कर सकते हैं। क्लियर है? अब यहाँ पे ये समझ लीजिएगा, क्योंकि रिबेट, रिलीफ, ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस करी हुई है और ये सब कहीं ना कहीं टैक्स को कम करने की बात करते हैं। तो फिर deduction और रिबेट और रिलीफ में फिर डिफरेंस कहाँ आया? तो देखिए, रिबेट और रिलीफ अगर हम बात करते हैं तो ये टैक्स का जो अमाउंट है ना उसको कम करता है। रिबेट आपको टैक्स कम करता है कि टैक्स में आपको डिस्काउंट दे दिया, रिबेट दे दिया, है ना। रिलीफ आपको जो टैक्स नहीं देना पड़ता अगर पहले हो जाता और अब आपको वो टैक्स देना पड़ रहा है क्योंकि आपको इनकम लेट से मिली, उसकी वजह से आपको रिलैक्स किया जा रहा है। तो ये सब टैक्स अमाउंट पे होता है, इनकम में कुछ नहीं करते। इनकम जो है वो है, ये लोग टैक्स कैलकुलेट करते हैं, उस टैक्स अमाउंट में आपको डिस्काउंट दे देंगे या टैक्स को नहीं देने के लिए आपको कहेंगे, मतलब रिलीफ दे देंगे। लेकिन जब deduction की बात करते हैं ना, तो deduction टैक्स अमाउंट में कुछ नहीं करने वाला, टैक्स जिस पे कैलकुलेट हो रही है मतलब इनकम, ये इनकम में काम करता है, मतलब इनकम को कम करने के तरीके के बारे में बात करता है, राइट। तो अब हमारे income tax एक्ट ने चैप्टर सिक्स ए में डिडक्शंस दिए, क्लियर है। अब ये deduction 80C से लेके 80U तक दिए गए हैं और यहाँ पे उनका मतलब क्या था, क्या क्यों दिए गए हैं, इनकम को क्यों कम किया गया? तो बेसिकली ये एक बेनिफिट होता है जो क्यों प्रोवाइड किया जा रहा है, किसको प्रोवाइड किया जा रहा है, टैक्स पेयर या एसएससी को प्रोवाइड किया जा रहा है कि वो क्या कर सके, इन्वेस्टमेंट कर सके, मतलब ऐसी इन्वेस्टमेंट करें, ऐसा एक्सपेंडिचर करें, ऐसा खर्चा करें जो बेसिकली कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ इन्वेस्टमेंट की तरफ फोकस करता हो। तो अगर आप ऐसा एक्सपेंडिचर करें जो कि इन्वेस्टमेंट के फॉर्म में हो, तो हम आपकी इनकम को, वो की गई इन्वेस्टमेंट में आपको छूट दे देंगे। मतलब हम, भाई आपके पास पैसा आया, आपकी इनकम हुई, जब इनकम हो गई तभी तो आप इन्वेस्टमेंट करेंगे कि हमारे फ्यूचर में और पैसा मिले, और पैसा मिले, आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। तो income tax के हिसाब से अगर देखा जाए तो वो तो इनकम ही हुआ, उस पर तो टैक्स लेना चाहिए। लेकिन इस इन्वेस्टमेंट यहाँ पे इसी को बढ़ावा देने के लिए, इसी को प्रमोट करने के लिए income tax के हाँ आप लोग इन्वेस्टमेंट करिए, इसको प्रमोट करने के लिए ये आपकी Income Tax एक्ट क्या कहती है कि अगर आप ऐसा करेंगे तो हम उस चीज़ को इनकम नहीं मानेंगे, मतलब उतनी इनकम हम आपकी कम कर देंगे जितना आपने इन्वेस्टमेंट किया होगा, राइट। तो बेसिकली deduction क्या है, एक बेनिफिट है जो कि क्यों दिया जा रहा है कि आप इन्वेस्टमेंट करिए, ऐसे इन्वेस्टमेंट जो बेसिकली एक्सपेंडिचर रिलेटेड हो, जो एक्सपेंडिचर आपका पैसा जा रहा हो, खर्चा हो रहा हो, राइट। तो income tax department with a view to encourage savings and investment, savings और इन्वेस्टमेंट को इनकरेज करने के लिए among the tax payer have provided various deduction from the taxable income under chapter 6A deduction, right? तो इनकरेज करने के लिए, मोटिवेट करने के लिए, प्रमोट करने के लिए टैक्स पेयर्स को कि वो इन्वेस्टमेंट करें, आपको कुछ करने के लिए क्या कहेंगे कि अच्छा आप ये काम करिए, हम आपको इस पर कोई टैक्स नहीं लेंगे, इस पर कोई छूट, इस पर आपको वो नहीं करेंगे, बल्कि हम आपकी इनकम और कम कर देंगे, आप जाइए इन्वेस्टमेंट करिए। तो आपको होगा ना कि ये इन्वेस्टमेंट करने से भी मेरा ही फ़ायदा है, इनकम वैसे उठा के टैक्स दे, इससे अच्छा हम इन्वेस्टमेंट कर दें। तो बेसिकली क्या है, ये सब प्रमोट, सेविंग्स को प्रमोट करने के लिए एक तरीके से बेनिफिट दिया गया Income Tax डिपार्टमेंट के थ्रू। और जिस बेनिफिट का मतलब क्या हुआ कि आपकी इनकम कम कर दी जाएगी, जिससे आप पे टैक्स की लाइबिलिटी कम आए। क्लियर है? तो that can be subtracted from a tax payer's gross total income in order to reduce the amount of income that is subjected to taxation. तो हमें पता है कि जब एक इंडिविजुअल की इनकम कैलकुलेट होती है तो कैसे होती थी, पांचों हेड की इनकम को टोटल कर लेते थे, है ना, salary, house property, PGBP, capital gain, other sources, पांचों हेड्स की इनकम को टोटल करते थे, उसको हम बोलते थे ग्रॉस टोटल इनकम। अब इसी ग्रॉस टोटल इनकम में से हम क्या देते थे, deduction देते थे। देखिए हर हेड में जो deduction मिलना था वो तो उनका अपना अपना है, सैलरी में स्टैंडर्ड deduction मिलना था सेक्शन 16 के अंदर, वो उनका अपना हो गया। हाउस प्रॉपर्टी में जो deduction देना था वो उनका अपना हो गया। कैपिटल गेन में जो एग्जम्पशन मिलता वो उनका अपना हो गया। अब हर हेड के अंदर जो मिलना था वो तो आपने ले लिया है। फिर ओवरऑल आपने अपना ग्रॉस टोटल इनकम कैलकुलेट कर ली कि अब मेरी ये इतनी इनकम होती। ये जो deduction है इस ग्रॉस टोटल इनकम में से डिडक्ट होता है, मतलब अगर आपने कोई इन्वेस्टमेंट किया या कोई और इस चैप्टर सिक्स ए में जो जो बातें कही गई हैं उसके अकॉर्डिंग चीज़ें आपने करी हैं, तो जी टी आई में से उतना अमाउंट क्या हो जाएगा, डिडक्ट हो जाएगा। मतलब आपकी ग्रॉस टोटल इनकम में से वो इनकम को हटा देंगे, माइनस कर देंगे, और फिर आपकी आएगी टैक्सेबल इनकम या टोटल इनकम। तो चैप्टर सिक्स ए के जो deduction है, 80c से लेके 80u के deduction, वो कहाँ से लेस होते हैं, वो, वो ग्रॉस टोटल इनकम से लेस किए जाते हैं, जिससे कि टैक्सेबल इनकम कम आए, क्योंकि वही टोटल इनकम वही टैक्सेबल इनकम जिस पर टैक्स लगने वाला है। क्लियर है? तो it helps the tax payer to reduce their tax liability. और इसकी वजह से क्या होगा, टोटल इनकम कम आई, ग्रॉस टोटल इनकम तो ज़्यादा थी पर deduction लगा दिया तो टोटल इनकम कम हो गई, टोटल इनकम कम हुई तो अब इसी टोटल इनकम पे तो टैक्स स्लैब में जाएंगे और आप पे टैक्स लगाएंगे, टोटल इनकम कम रहेगी तो टैक्स भी कम लगेगा। तो टैक्स लाइबिलिटी को रिड्यूस करने में deduction आपकी हेल्प करता है। अब यहाँ पे मैंने आपको deduction चैप्टर सिक्स ए के जो पूरे, अ, दिए जाते हैं deduction, उसके वो थोड़ा सा ब्रीफ वे में आपको क्लियर करने की कोशिश करी है। देखिए चैप्टर सिक्स ए में 80c से लेके 80u तक का deduction आता है पूरा, ठीक है। लेकिन इन deduction को अलग-अलग पार्ट में डिवाइड किया, जैसे कुछ deduction आपको 80c से लेकर 80u के अंदर ही कुछ deduction ऐसे हैं जो इसलिए आपको मिल रहे हैं क्योंकि आप कुछ पेमेंट कर रहे हैं। मतलब जैसे कि आप इंश्योरेंस का पेमेंट करते हो, मतलब प्रीमियम पे कर रहे हैं, आप पीएफ में पैसा लगा रहे हैं, तो आपके पास से पैसा जा रहा है, पेमेंट हो रहा है, तो आप कुछ इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, एक्सपेंडिचर कर रहे हैं, पेमेंट कर रहे हैं, तो उसकी वजह से आपको जो deduction मिलेगा वो ये हो गया deduction in respect of certain payment. Clear है? दूसरा कॉलम क्या है कि deduction in respect of certain income. ये deduction आपको तब मिलेगा जब आप पेमेंट नहीं कर रहे हैं बल्कि आपको पैसे आ रहे हैं, इनकम आ रही है, तो उस केस में आपको deduction मिलेगा। मतलब जैसे आप देखिए eighty double J double A in respect of employment of a new employees, तो अगर नए एम्प्लॉयज़ एम्प्लॉयमेंट में आते हैं और फिर उनको इनकम हो रही है तो उसके रिगार्डिंग deduction दिया गया। Royalty on a partner, royalty receive होती है पार्टनर्स को, तो अगर आपको रॉयल्टी की इनकम हो रही है तो उसके रिगार्डिंग उस इनकम के लिए आप यहाँ पे जाके एटी आर आर बी में deduction मांग सकते हैं। इसके अलावा author certain books and other text book, तो जो ऑथर होते हैं ना, वो जो बुक्स होती है, टेक्स्ट बुक या रेफरेंस बुक, इस तरह की जो बुक्स पब्लिश होती हैं उसके ऑथर्स को जो रॉयल्टी मिलती है वो लोग भी क्या करते हैं, वो रॉयल्टी उनकी इनकम हुई, उसके लिए भी वो deduction मांग सकते हैं। तो ये तो इनकी इनकम हुई, कुछ पेमेंट नहीं कर रहे बल्कि इनकम हो रही है, इनको इस सोर्स से इनकम हो रही है, उसके लिए स्पेशल deduction इनको दिया जा रहा है कि हम आपको इस तरह के सोर्स से इनकम हुई तो ये इनकम को ही हम कम कर देंगे। जबकि ये वाला क्या है, इस साइड जो आपका पेमेंट वाला सेक्शन है, यहाँ पे आपको इनकम आपने कहीं से भी कमाई हो, किसी भी सोर्स से कमाई हो, लेकिन आपने इन इन प्लेसेस पे अपने पैसे को लगाया है। मेडिकल इंश्योरेंस का प्रीमियम ले लिया आपने, आप रेंट पे कर रहे हैं, तो आप इस तरह का खर्चा कर रहे हैं, उसके लिए आप deduction ले रहे हैं। क्लियर है? फिर deduction respect of other income, कुछ और भी इनकम होती है जिनके रिगार्डिंग आपको deduction मिल जाता है, जैसे कि एटी टी टी ए का बहुत इंपॉर्टेंट deduction है जो कि जनरली सभी लोग क्लेम करते हैं। ये deduction क्या हो गया, जो बैंक में आपका सेविंग अकाउंट चलता है, सेविंग अकाउंट में आपको इंटरेस्ट मिलता होगा, तो वो सेविंग अकाउंट का इंटरेस्ट जो आपको मिल रहा है वो आपकी इनकम हो गई, उस इनकम को भी आप छूट ले सकते हैं, मतलब उस इनकम को भी आप कम कर सकते हैं, deduction ले सकते हैं। किस सेक्शन के अंदर, एटी टी टी ए के अंदर। सीनियर सिटीजन है तो टी टी बी के अंदर ले लेंगे, और अमाउंट अलग अलग दस हज़ार और पचास हज़ार, मतलब इतनी तक का ही deduction मिलेगा। इसके अलावा कुछ और भी deduction है, अदर deduction. ये अदर deduction का क्या मतलब है, ना कोई पेमेंट कर रहे हैं, ना कोई इनकम रिसीव हो रही है, बल्कि कोई कैरेक्टरिस्टिक्स है जो है उसकी वजह से आपको deduction मिलेगा। इसका मतलब टैक्स पेयर अगर डिसेबल्ड है तो चूंकि वो डिसेबल्ड है, उसकी डिसेबिलिटी की वजह से ही उसको सिर्फ deduction मिल जाएगा। वो जहाँ से भी जितनी भी अर्निंग कर रहा हो वो डिसेबल्ड है इसलिए उसको deduction मिलेगा, मतलब इसलिए इसको ना इनकम में रखा गया ना पेमेंट में, अदर deduction, डिसेबिलिटी की वजह से उसको ये deduction मिल रहा है, तो दैट इज़ 80U का deduction. तो आप ये भी देखिए ये सारे deduction हैं और ये टोटल नंबर मतलब मैक्सिमम deduction में हमने यहाँ पे कवर करने की कोशिश की है। इसके अलावा भी एटी पी है, एट ए टी एम है, ये सब भी deduction है, पर बेसिकली यहाँ पे मैक्सिमम deduction को, जो इंपॉर्टेंट deduction को कवर करने की कोशिश करी गई है। तो 80C है, देखिए यहाँ पे L I C, P P F, इन सब में पैसा लगता है। 80CC है, 80CCD है, 80D है। मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम अगर आप करते हैं, मेडिकल इंश्योरेंस का प्रीमियम आप पे कर रहे हैं तब आपको मिलेगा। अगर किसी डिपेंडेंट डिसेबल्ड, आप पे कोई डिपेंडेंट है, स्पाउस हो गया, पेरेंट्स हो गए, चिल्ड्रन हो गए, वो डिपेंडेंट होते हैं आप पे, और अगर ऐसा कोई person, कोई ऐसा सी है और उसके ऐसे डिपेंडेंट डिसेबल्ड हैं और उनका कोई मेडिकल ट्रीटमेंट हो रहा है, तो उसके लिए जितना भी खर्चा आएगा उसके लिए आप क्लेम कहाँ मांग सकते हैं, एटी डबल डी में। ये सब पेमेंट कर रहे हैं तब आप खर्चे मांग रहे हैं ना। फिर हायर एजुकेशन के लिए आपने लोन ले रखा, उसका इंटरेस्ट पे करते हैं, तो उस इंटरेस्ट के लिए भी आप क्या करते हैं, जो भी जितना भी इंटरेस्ट हम पे करेंगे उसको अपनी इनकम से लेस कराने के लिए मांगेंगे, कहाँ पे, एटी ई में। तो ये सारे पेमेंट के रिगार्डिंग deduction है, राइट। अब हम इसमें से कुछ इंपॉर्टेंट deduction को डिस्कस करते हैं, उनकी कंडीशन, उनके अमाउंट्स, उसके हिसाब से। तो एग्जाम में कभी भी अगर deduction पे नो-, शॉर्ट नोट्स पूछा जाता है या deduction के रिगार्डिंग पूछा जाता है, तो वहाँ पे ये ध्यान रखना होता है कि deduction kya hota hai ये बताना चाहिए, और कुछ इंपॉर्टेंट deductions को ज़रूर एक्सप्लेन करना चाहिए कि ये मतलब कम से कम छः सात deduction तो आप एटलीस्ट एक्सप्लेन करिए कि ये पर्टिकुलर deduction इसलिए मिलता है, इस इनको मिलता है और इतने अमाउंट का मिलता है। तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट है, किसको मिलता है, कब मिलेगा, मतलब आप कब क्लेम कर सकते हैं और कितने अमाउंट का मिलेगा। ये तीन चीज़ें बस आपको याद रखनी होती हैं, राइट। तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट deduction को हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं, और वो चार्ट अगर आप एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी कंसिडर करेंगे तो काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। 80C की बात करते हैं तो 80C जनरली मैक्सिमम लोग इस 80C को क्लेम करते हैं। तो एलिजिबल कौन है, 80C का deduction कौन ले सकता है, कोई भी इंडिविजुअल या H U F, Hindu undivided family अगर हैं तो वो लोग 80C में क्लेम कर सकते हैं कि हमको ये वाला deduction चाहिए, इसके अंदर मेरी इनकम कम कर दीजिए, है ना। कितना अमाउंट deduction का मिलेगा, तो मैक्सिमम लिमिट इनकी कितनी है, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, डेढ़ लाख तक। मैं आप कितना भी करिए, कितना भी आप खर्चा कर दीजिए, लेकिन डेढ़ लाख तक का ही आपको यहाँ पे deduction मिलेगा। मतलब डेढ़ लाख तक का अमाउंट मैक्सिमम लिमिट इतना है, इतना आपकी इनकम में से लेस कर दीजिएगा। कौन सी इनकम में से, ग्रॉस टोटल इनकम में से लेस कर दी जाएगी, under section what, under section 80C, ठीक है। अब बात करते हैं कि कब होगा ये deduction, हम कब मांग सकते हैं, हम 80C को कब क्लेम कर सकते हैं। तो अगर आपने कोई एल आई सी का प्रीमियम किया है या पी पी एफ में, एस पी एफ में, आर पी एफ में या कोई सुपर एनुएशन फंड है, उसमें आप कोई पैसा कंट्रीब्यूट करते हैं, जैसे लोग होते हैं ना पब्लिक प्रोविडेंट फंड, पी एफ वगैरह ले लेते हैं, उसमें पैसा डालते रहते हैं, पी एफ अकाउंट खुलवा लिया, एस पी एफ अकाउंट खुलवा लिया, उसमें पैसा डाल रहे हैं, तो जो आप पैसा दे रहे हैं ना, वो उस पैसे पर जितना भी आप दे रहे हैं उसका आप यहाँ deduction मांग सकते हैं। मान लीजिए कि हम फाइव थाउजेंड रुपीज़ देते हैं पर मंथ, पर मंथ पीपीएफ में डालते हैं, तो ट्वेल्व मंथ का कितना हो गया, ट्वेल्व फाइव से सिक्सटी, सिक्सटी थाउजेंड हो गया। तो मैक्सिमम हम कितने तक का मांग सकते हैं, डेढ़ लाख तक का मांग सकते हैं। और मेरा अभी कितना क्लेम है बन रहा है, साठ हज़ार का, तो मुझे पूरे के पूरे साठ हज़ार के लिए क्या मिल जाएगा, पूरा deduction मिल जाएगा। तो मेरा एट, जब मेरी ग्रॉस टोटल इनकम कैलकुलेट होगी उसमें हम 80C के नाम से कितना deduction ले लेंगे? सिक्सटी थाउजेंड का deduction ले लेंगे। अगर हम किसी और में भी डाल सकते हैं, एल आई सी भी हम ले रखे हैं, उसको भी टोटल कर लीजिए। मतलब ये जितने भी होंगे उन सबको टोटल कर लीजिए, मैक्सिमम कितना मिलेगा? डेढ़ लाख तक का मिलेगा। उससे ज़्यादा अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो वो फिर आपका लॉस है, मतलब उसका कोई deduction आपको नहीं मिलेगा। Repayment of housing loan taken from government bank, L I C, आपने घर के लिए लोन लिया था उसका पेमेंट आप पूरा कर रहे हैं, ठीक है। ट्यूशन फीस है, उसके रिगार्डिंग आपको अगर आप पेमेंट करते हैं तो उसके लिए भी आप 80C में क्लेम कर सकते हैं। Term deposit for F D not less than five, five years से ज़्यादा की एफ डी अगर है तो उसके लिए आप कर सकते हैं। नाबार्ड से कोई बॉन्ड आपने लिया है, सब्सक्राइब किया, कोई बॉन्ड आपने ख़रीदा हुआ है, उसका पेमेंट है तो उसके लिए भी आप 80C का deduction ले सकते हैं। पोस्ट ऑफिस में टाइम डिपॉजिट आपने किया है फाइव ईयर का, उसके लिए ले सकते हैं। Senior citizen saving scheme S C S S कहते हैं, उसमें पैसा लगाया है आपने तो उसके लिए। लेकिन इसमें से किसी में भी, इसमें से तीन चार में सब में लगाया हो, पर सब कुछ मिलाकर टोटल अमाउंट कितना बनेगा? डेढ़ लाख। इससे ज़्यादा का deduction नहीं ले सकते, भले आप इससे ज़्यादा का deduction, सबसे इससे ज़्यादा का इन्वेस्टमेंट क्यों ना किए हो, deduction मिलेगा डेढ़ लाख का, राइट। नेक्स्ट देखते हैं जैसे eighty triple C, eighty triple C, अब देखिए एटी सी हो गया, एटी ट्रिपल सी हो गया, एटी सी सी डी हो गया, eighty C C D one A, ऐसे करके कई आते हैं इसके अंदर। तो हम यहाँ कुछ ही को डिस्कस करेंगे। किसको मिलेगा एटी ट्रिपल सी का deduction? इंडिविजुअल को मिलता है। और अमाउंट कितना होता है? मैक्सिमम डेढ़ लाख, वही सबको मिला के डेढ़ लाख है ना, एटी सी और सबको मिला के। किसको मिलेगा? अगर आपने कोई पेंशन फंड में पेंशन का कोई है, आपने ले रखा है, उसमें आप पेमेंट करते हैं तो उसके रिगार्डिंग आपको ये deduction क्लेम कर सकते हैं, राइट। इसके अलावा हम दें एटी डी का deduction, एटी डी में भी किसको मिलेगा? इंडिविजुअल और एच यू एफ को मिलता है। कितने अमाउंट तक का deduction मिलेगा? तो पच्चीस हज़ार तक का deduction मिलता है। और अगर आपका जो भी person है, मतलब अगर वो person टैक्स पेयर जो है वो इंडिविजुअल, अगर वो सीनियर सिटीजन है तो पच्चीस हज़ार की जगह उसको कितना मिलेगा? फिफ्टी थाउजेंड पर या फिर उसका जो डिपेंडेंट है, मतलब उसके स्पाउस, वो सीनियर सिटीजन होगा तो भी वो पचास हज़ार का deduction क्लेम कर सकता है। पर ये deduction कब हम क्लेम करेंगे, कब मांगेंगे? अगर हमने कोई मेडिकल इंश्योरेंस ले रखा है, तो कोई मेडिकल इंश्योरेंस का अगर हम प्रीमियम दे रहे हैं और जो प्रीमियम हम दे रहे हैं उसमें हम deduction कितना ले सकते हैं? पच्चीस हज़ार। भाई जितना प्रीमियम का अमाउंट होगा या तो उतने का मिलेगा या मैक्सिमम कितने मिलेगा? पच्चीस या पचास। सीनियर सिटीजन है तो पचास, अदरवाइज पच्चीस हज़ार का मिलेगा, राइट। तो any premium paid otherwise than by of cash to keep in force of insurance on health in case of individual self spouse and dependent children. अगर आपने अपने जैसे जो टैक्स पेयर है उसने अपने बच्चे का करवाया है मेडिकल इंश्योरेंस, या अपने स्पाउस का, हस्बैंड या वाइफ उसका कराया हो, या अपने खुद का मेडिकल इंश्योरेंस करवाया हो टैक्स पेयर ने, तो इन तीनों केस में वो एटी डी का deduction क्लेम कर सकता है। मैक्सिमम लिमिट कितनी रहेगी? वही पच्चीस या पचास। सीनियर सिटीजन हो गए तो पचास, अदरवाइज ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है। और अगर हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली की बात करें तो हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली में अगर फैमिली मेम्बर्स का आपने कराया है मेडिकल इंश्योरेंस तो उनका भी आपको यही मैक्सिमम लिमिट मिलेगी। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं eighty double D. Eighty D double D में भी किसको मिलेगा? रेसिडेंट इंडिविजुअल को या एच यू एफ को मिलेगा। कितना अमाउंट है? फ्लैट Deduction 75,000 का है। और अगर सीवियर डिसेबिलिटी है, मतलब यहाँ पे भी देखिए वो क्या था, सिर्फ मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम, डिसेबिलिटी के केस में आप इंश्योरेंस करा रहे हैं ऐसा नहीं था, हेल्थ इंश्योरेंस ले रहे हैं ऐसा नहीं था। यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि 75,000 का तो सीधा सीधा मिल जाएगा, लेकिन अगर सीवियर डिसेबिलिटी है, सीवियर, सीवियर डिसेबिलिटी का मतलब क्या है कि मोर देन 80% वो जो person है वो डिसेबल्ड है, 80% से ज़्यादा की डिसेबिलिटी उसमें है, उसको बोलते हैं सीवियर डिसेबिलिटी। तो अगर सीवियर डिसेबिलिटी का केस होगा तो 1,25,000 तक का Deduction मिलेगा। पर कब मिलेगा, किस केस में मिलेगा? तो अगर डिपेंडेंट जो है, जिसका आप मेडिकल इंश्योरेंस या मेडिकल ट्रीटमेंट करवा रहे हैं, वो क्या है, वो डिसेबल्ड है, राइट। तो अगर कोई टैक्स पेयर है और किसी डिसेबल्ड, उसका जो डिपेंडेंट है, अब डिपेंडेंट की भी वहाँ पर डेफिनेशन दी जाती है कि स्पाउस हो गया, पेरेंट्स हो गए, चिल्ड्रन हो गए, ये सब डिपेंडेंट की कैटेगरी में आते हैं। तो जो टैक्स पेयर है उसका जो डिपेंडेंट है, अगर वो डिपेंडेंट क्या है, अगर वो मेडिकली फिट नहीं है और डिसेबल्ड है और उसका आप मेडिकल ट्रीटमेंट करा रहे हैं, तो आप जो भी खर्चा हुआ उसके लिए 75,000 और सीवियर डिसेबिलिटी थी डिपेंडेंट की तो 1,25,000 का सीधा Deduction आप मांग सकते हैं एटी डबल डी में। इसके अलावा एटी ई है, एटी ई में किसको मिलेगा? सिर्फ और सिर्फ इंडिविजुअल को, एच यू एफ को नहीं, सिर्फ और सिर्फ इंडिविजुअल क्लेम कर सकते हैं। इसमें कोई लिमिट ही नहीं है, कितना तक अमाउंट Deduction मिलेगा तो कोई लिमिट नहीं है, मतलब आ, लिमिट नहीं दी गई कि सिर्फ 1.5 लाख तक का मिलेगा, 25 तक का मिलेगा, कोई लिमिट नहीं दी गई है। पर क्या बोला गया है, deduction is available for the interest payment in initial assessment year, मतलब कि जिस साल से आप इंटरेस्ट पेमेंट करना शुरू करेंगे उस साल से मिलना शुरू हो जाएगा। और कब तक? 7 सालों तक। सा-, जब से पेमेंट शुरू हुई इंटरेस्ट की उस साल से लेके 7 ईयर तक अगर आप इंटरेस्ट का पेमेंट कर रहे हैं तब तक आपको Deduction मिलेगा। या फिर आप इंटरेस्ट जब पूरा पे कर दिए, दोनों में जो पहले आ गया, हो सकता है आपने 5 ही साल का लोन लिया हो तो पहले कौन सा हो गया 5 ईयर, तो 5 ईयर में आपका लोन कंप्लीट हो गया तो वहाँ पे आपको उतने साल तक का Deduction मिलेगा, अदरवाइज मैक्सिमम 7 ईयर्स तक का Deduction मिलेगा, जो भी दोनों में पहले होगा, राइट। तो कब मिलेगा, किस चीज़ के लिए आपने लोन लिया हो? आपने लोन लिया था हायर एजुकेशन के लिए। और ये देखिए जो भी स्टूडेंट्स होते हैं जो हायर एजुकेशन में जाते हैं, मतलब एम बी ए या पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री या डिग्री सेक्शन, डिग्री मतलब अपनी डिग्रीज कंप्लीट करने के लिए जो लोन लेते हैं उनको Deduction मिलता है एटी ई का मिलता है, राइट। और एटी ई के Deduction में क्या ध्यान रखना है कि आपका जो भी इंटरेस्ट अमाउंट पड़ रहा है, जिस साल से इंटरेस्ट देना शुरू करेंगे आप, जिस समय से इंटरेस्ट पेमेंट शुरू होगा ना, जैसे एजुकेशन लोन की अगर बात करते हैं तो एजुकेशन लोन में समटाइम ऐसा होता है जैसे आपका एम बी ए का है, मान लीजिए 2 साल का कोर्स हो गया, तो आप एजुकेशन लोन ले रहे हैं तो आपको इनिशियली 2 साल जब तक आप पढ़ाई करेंगे तब तक इंटरेस्ट स्टार्ट नहीं होगा पेमेंट। आपकी ई एम आई कब बनेगी? 2 साल के बाद बनना शुरू होगी, जब आपका कोर्स कंप्लीट होगा। क्योंकि हम ये मानेंगे ना कि पढ़ाई करते हो तो नौकरी है नहीं, तो फिर आप पेमेंट कैसे करेंगे। लेकिन हाँ, 2 साल के बाद आपका कैंपस सिलेक्शन होगा या आप जॉब पर आ जाएंगे और अब आप पेमेंट करने के लिए एलिजिबल हैं, तो ई एम आई भी क्या होगा, कोर्स ड्यूरेशन के एंड वाले टाइम पीरियड से बनना शुरू होती है, राइट।
तो इसका मतलब जिस समय से ईएमआई, तो लोन तो आपका दो साल पहले से शुरू हो गया है ना, लेकिन क्या कहा जा रहा है इसीलिए कि जिस समय से इंटरेस्ट पेमेंट शुरू होगा जिस ईयर से, उस ईयर से सात साल तक का आपको deduction मिलेगा। क्लियर है? यहाँ पे इसीलिए इस चीज़ को क्लियर किया गया है। अब जो आप हायर एजुकेशन के लिए लोन ले रहे हैं वो किसी भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से ले रहे हो, किसी भी चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन से ले रहे हो, और आप जो है हायर एजुकेशन को परस्यू करने के लिए, मतलब पढ़ने के लिए लोन ले रहे होंगे। क्लियर है? और जो टैक्स पेयर है अगर उसने ये एजुकेशन लोन अपने किसी रिलेटिव के लिए लिया है, मतलब रिलेटिव इन द सेंस अपने स्पाउस के लिए, चिल्ड्रन के लिए, या फिर वो किसी किसी का लीगल गार्जियन है, मतलब कोई ऐसा है जिसका लीगल गार्जियन वो टैक्स पेयर है और उस उसके लिए, उस person के लिए उसने लोन लिया है एजुकेशन का, तो ये टैक्स पेयर उसके लिए भी अपना क्या मांग सकता है यहाँ पे, क्लेम कर सकता है, deduction क्लेम कर सकता है, राइट। तो ये कंडीशंस हो जाती हैं। नेक्स्ट देखते हैं एटी डबल ई का deduction. तो ये भी इंडिविजुअल को मिलेगा, यहाँ पे लिमिट दे दी गई पचास हज़ार तक की। एलिजिबल पेमेंट क्या है? एलिजिबल पेमेंट के लिए deduction जब मिलेगा आपको वो इंटरेस्ट पे मिलेगा, और कौन से इंस्टीट्यूट इंटरेस्ट पे, जो कि आपने वो जो लोन आपने लिया हो किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लिया हो, है ना, हाउसिंग फाइनेंस कंपनी हो गई या बैंक हो गए, इनसे लिया हो। और किस लिए लिया हो लोन? आपने लोन लिया हो किसी रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी के लिए, मतलब रहने के लिए, घर रहने के लिए आपने लोन लिया हो, तब आपको क्या कर सकते हैं, आप एटी डबल ई का deduction क्लेम कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे कुछ कंडीशन है। कंडीशन क्या है कि ये जो लोन आपने लिया हो ना, ये लोन आपने कब लिया हो, अपना जो, जो ईयर होगा वो 2016 एंड 70 के ईयर में आपने वो लोन लिया हो, यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है। और दूसरी चीज़ क्या, जो सैंक्शनड अमाउंट है वो 35 लाख से कम का, लोन का अमाउंट 35 लाख से कम का होना चाहिए, और जिस घर के लिए आपने लोन लिया उस घर की वैल्यू 50 लाख से कम की होनी चाहिए। मतलब आपने जितना अमाउंट का लोन लिया है वो कितना होना चाहिए, 35 लाख से कम, और 50 लाख से आपके घर की वैल्यू, जिस घर के लिए आपने लोन लिया, जो घर आपने खरीदा है वो घर भी 50 लाख की वैल्यू से कम का होना चाहिए। और लोन कब ले लिया हो आपने, 16-17 में लिया हो, तब जाके आप एटी डबल ई का deduction मांग सकते हैं। और वहाँ भी कंडीशन क्या है, पचास हज़ार तक ही लोन आपको deduction मिलेगा, राइट। इसी में एक और आपको deduction मिलेगा। अच्छा, यहाँ एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि जिस साल आपने लोन लिया ना, उस साल तक आपके पास अपना कोई घर नहीं था, तब जाके अपने घर के लिए आपने लोन लिया था और ये कंडीशन थी, तो आप पचास हज़ार तक का deduction मांग सकते हैं। एटी डबल ई ए का भी आता है deduction, ये भी इसी रेसिडेंशियल हाउस के लिए है कि आपने इसके लिए लोन लिया हो, ये भी सिर्फ इंडिविजुअल को मिलेगा, पर यहाँ पे जो लिमिट है वो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की लिमिट कर दी जाती है, राइट। Assessment year twenty twenty one के बाद से ये ये जो है आपका एलिजिबल हो जाता है। पर यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपने जो लोन लिया होगा किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लिया है और घर के लिए रेसिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी ली है, है ना। बिजनेस के लिए आप अब रियल एस्टेट के बिजनेस में हैं और रियल एस्टेट की प्रॉपर्टीज़ खरीद रहे हैं, उसके लिए लोन लिया और उस पर जो इंटरेस्ट जा रहा है उसके लिए क्लेम करने आए हैं, तो नहीं नहीं, आप खुद के लिए घर ले रहे थे और उसके इंटरेस्ट के लिए आपको ये क्लेम मिलेगा। पर कंडीशन क्या है कि आपने जो लोन सैंक्शन करवाया है वो फर्स्ट अप्रैल 2019 से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 के बीच में करवाया हो, इसी टाइम पीरियड के बीच में आपका लोन सैंक्शन होना चाहिए। और जो स्टैम्प ड्यूटी हो हाउस की, मतलब जो आपने घर खरीदा है उसकी जो स्टैम्प ड्यूटी है वो 45 लाख रुपए से कम की होनी चाहिए, ठीक है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात क्या कि आपने जब ये घर लिया है, जब ये लोन लिया है घर के लिए, उस टाइम पीरियड तक, लोन के टाइम पीरियड तक आपके पास अपने नाम का कोई घर नहीं होना चाहिए, तब जाके आप ए टी ई ए में 1.5 लाख तक की छूट मांग सकते हैं। अच्छा, ये अगर इसी के लिए अगर हाउस प्रॉपर्टी में भी मांग सकते थे, अब हर जगह नहीं मांगेंगे, कहीं एक जगह ले सकते हैं। हाउस प्रॉपर्टी वाले केस में लेंगे तो वहाँ पे 2 लाख तक का मिल जाता है, राइट। अब हम नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है ए टी जी का deduction. ए टी जी का deduction kya hai? ये सभी एस एस सी को मिलता है। ये क्या होता है, यहाँ पे जो अमाउंट है, यहाँ पे देखिए ए टी जी का deduction बहुत इंपॉर्टेंट है, ये डोनेशन के रिगार्डिंग deduction होता है। तो यहाँ पे दो चीज़ हो जाती है। पहली बात तो क्वालिफाइंग लिमिट डिसाइड की जाती है, जिसका कैलकुलेशन होता है बेसिकली। तो क्वालिफाइंग लिमिट कुछ ऐसे deduction है, मतलब अगर आपने ऐसी जगह डोनेट किया, इस तरह के फंड में डोनेट किया, तो आपकी क्वालिफाइंग लिमिट जो भी रहेगी उसका 100%, जितनी भी क्वालिफाइंग लिमिट हुई पूरे के पूरे का 100% आपको क्या मिल जाएगा, deduction मिल जाएगा। ऐसे कौन से फंड है, अगर आपने prime minister national relief fund में डोनेट किया पैसा, नेशनल चिल्ड्रन फंड में डोनेट किया, स्वच्छ भारत कोष में डोनेट किया, नेशनल डिफेंस फंड में किया, पीएम केयर्स फंड में किया, अगर आपने इस तरह के फंड में पैसा डोनेट किया है तो क्वालिफाइंग लिमिट में जितना भी पैसा उसका कैलकुलेट करके क्वालिफाइंग लिमिट 100% आपको deduction अलाउड हो जाएगा। वहीं अगर आपने अपना जो डोनेशन दिया है वो कुछ अलग फंड में दिया है तो उनके लिए 50% का डोनेशन अलाउड है। जैसे prime minister drought relief fund, Jawaharlal Nehru memorial fund, Indira Gandhi memorial trust, Rajiv Gandhi foundation, ये सब के क्या हो गए, इन पे क्वालिफाइंग लिमिट का 50% deduction मिलता है। वहाँ 100%, यहाँ पे 50% मिलता है। और डोनेशन, ये ए टी जी किसके लिए, डोनेशन के लिए है। डोनेशन आप कर रहे हैं कहाँ पे, कुछ चैरिटेबल इंस्टीट्यूशंस को या इन सबको आप डोनेशन करते हैं तो उनके लिए ये आपको मिल जाता है। क्लियर है। इसके अलावा ना कंपनीज जैसे ए टी जी है, यहाँ पे ए टी जी जी बी होता है। ए टी जी जी बी किसके लिए हो जाता है, कंपनीज के लिए। वहाँ पे आप पॉलिटिकल पार्टीज़ को कर रहे होते हैं कॉन्ट्रीब्यूशन। जब इंडियन कंपनीज पॉलिटिकल पार्टीज़ को कंट्रीब्यूशन करती हैं तो उसके लिए भी डोनेशन का है, ए टी जी जी बी होता है, वहाँ 100% डोनेशन का अमाउंट डिडक्ट हो जाता है, राइट। इसके अलावा ए टी डबल जी की बात अगर कर लेते हैं, वो जी जी बी के बारे में मैंने बताया, ए टी जी जी की बात कर लेते हैं तो वो individual not receipt house rent allowance, जो एच आर ए रिसिप्ट नहीं कर रहे होते हैं ना, वो उन्हीं के लिए ये एलिजिबल होता है एटी डबल जी, राइट। तो ये बेसिकली क्या होता है कि इसमें जो अमाउंट होता है वो कितना होता है आपका, लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग को ये अलाउ करते हैं deduction के लिए। 25% ऑफ टोटल इनकम, आपके टोटल इनकम का 25%, rent paid minus 10% of total income, कितना आप रेंट देते हैं माइनस टोटल इनकम का 10%, दोनों को लेस कर दीजिए, एक्सेस अमाउंट जो आएगा वो, या फिर 5000 पर मंथ के हिसाब से तीनों को देखेंगे और उसी के हिसाब से जो लीस्ट होगा तीनों में उस उतने अमाउंट का आपको deduction मिल जाएगा, ठीक है। और no deduction if any residential accommodation is owned by the assessee, his spouse, minor child, H U F. अगर आपके, आपके नाम पे, मतलब टैक्स पेयर के नाम पे या उसके स्पाउस के नाम पे या उसके चिल्ड्रन के नाम पे अगर ऑलरेडी कोई घर है तो आप रेंट के रिगार्डिंग ये deduction नहीं ले सकते। बेसिकली एटी डबल जी का जो deduction होता है वो रेंट के लिए होता है कि अगर रहने के लिए हम रेंट देते हैं तो उस रेंट पे क्या हम deduction मांग सकते हैं? बिल्कुल मांग सकते हैं, लेकिन कंडीशन क्या है कि आप एच आर ए ना पा रहे हो, हाउस रेंट अलाउंस आपको आपकी कंपनी ना दे रही हो, क्योंकि वहाँ पे भी deduction मिल जाता है, एग्जम्पशन मिल सकता है, तो आपको एच आर ए रिसीव नहीं होता और आप रेंट देते हैं तो उस रेंट के लिए आप कहाँ क्लेम कर सकते हैं, एटी डबल जी जी में क्लेम कर सकते हैं और आप deduction ले सकते हैं, लेकिन कंडीशन ये रही, ठीक है। इसके अलावा एटी टी टी ए ये इनकम के रिगार्डिंग हो गया, तो एक पेमेंट के रिगार्डिंग इतने सारे थे। एटी टी टी ए की बात करते हैं तो ये क्या हो गया, individual, H U F, other than resident senior citizen, senior citizen को छोड़ के इंडिविजुअल और एच यू एफ को ये अलाउ होता है, क्योंकि सीनियर सिटीजन के लिए एटी टी टी बी हो जाता है, राइट। तो यहाँ पे कितना है, actual interest subject to a maximum of 10,000, तो मैक्सिमम 10,000 तक अगर आप इंटरेस्ट रिसीव करते हैं तब तक आपको deduction मिलेगा। मतलब अगर आप 7,000 कर रहे हैं तो 7,000 का मिलेगा, मैक्सिमम लिमिट 10,000 है। पर अगर आप 12,000 इंटरेस्ट रिसीव किए तो deduction कितने का मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ 10,000 का, 2,000 पे तो आपको टैक्स देना ही पड़ेगा, राइट। अब किस पे मिलेगा ये, तो अगर आपने सेविंग अकाउंट पे अपना पैसा डिपॉजिट किया, उस सेविंग अकाउंट पे आपको इंटरेस्ट रिसीव हुआ और साल भर में वो इंटरेस्ट 10,000 के नीचे है, 10,000 से कम इंटरेस्ट रिसीव किए हैं या 10,000 तक रिसीव किए हैं, तो पूरा इंटरेस्ट जो है आप क्लेम कर सकते हैं एटी टी टी ए में। आपको पता होगा कि ये जो इंटरेस्ट होता है वो अदर सोर्सेज में ऐड हो जाती है, इनकम बन जाती है आपकी, तो उसको हम यहाँ जाके अपना छूट ले सकते हैं। और ये जो डिपॉजिट्स है वो किसी भी बैंक में किया हो, कोऑपरेटिव सोसाइटी में किया गया हो, पोस्ट ऑफिस में किया गया हो, तो उस केस में आप इसका deduction ले सकते हैं। पर पोस्ट ऑफिस में एफ डी एफ डी करके बैठे हैं तो नहीं, मतलब सेविंग्स की बात कही जा रही है, तब जाके एटी टी टी ए का ले सकते हैं। वहीं पे एटी टी टी बी क्या होती है, वो सीनियर सिटीजन को अलाउ होगी और मैक्सिमम लिमिट कितनी होगी, 50,000, बाकी कंडीशन सेम रहती है, ठीक है। अब एक लास्ट deduction और हम देख लेते हैं, 80U का deduction देख लेते हैं। 80U का deduction किसको मिलता है, रेसिडेंट इंडिविजुअल को मिलता है। और ये हमने कहा अदर deduction है, सिर्फ इसलिए मिलेगा आप कुछ पेमेंट कर रहे हैं, कुछ इनकम हो रही नहीं, ये इसलिए मिलेगा कि कोई कोई कंडीशन है, डिसेबिलिटी की वजह से मिलती है। अमाउंट कितना है, 75,000 का इस मतलब फ्लैट deduction मिलेगा जिस पर, जो person डिसेबल्ड है उसको, और one lakh twenty five thousand का मिलेगा अगर वो सीवियर डिसेबिलिटी का केस होगा तो। और कंडीशन क्या है कि person जो है, जो पर, जिस person का टैक्स पेयर जो है ना, वो क्या हो, डिसेबल्ड person हो। अगर टैक्स पेयर डिसेबल्ड person है तो फ्लैट 80U में जाकर deduction मांग सकता है 75,000 या 125,000 का, ठीक है। लेकिन ये जो डिसेबिलिटी है वो मेडिकल अथॉरिटी के थ्रू सर्टिफाइड होनी चाहिए। क्लियर है। इसके अलावा भी बहुत सारे deduction हैं जो दिए जाते हैं, ज-, जो कि हमने यहाँ पे भी डिस्कस नहीं किया हुआ है। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स वगैरह आप खरीद रहे हैं उसके लिए भी deduction दिया जाता है, है ना। बहुत बहुत ही ज़्यादा deduction है। रही बात कि इसमें से कुछ deduction अगर आप याद करके एग्जाम में करेंगे तो वो ईजी रहता है। सो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। Wish you all the best. Thank you so much.